दुनिया में भ्रष्टाचार पर नजर रखने वाली रैंकिंग एजेंसी Transparency International ने गुरुवार को 2020 corruption Perceptions Index CPI जारी किया। इसमें भारत 40 अंकों के साथ छियासीवें स्थान पर है। पिछले साल इकतालीस अंकों के साथ हमारा देश अस्सीवें स्थान पर था। चीन कुछ बेहतर स्थिति के साथ अठहत्तरवें पायदान पर है। सबसे बेहतर स्थिति यानी सबसे कम corruption New Zealand में है। उसे 100 में से अट्ठासी पॉइंट्स मिले हैं और वो पहले स्थान पर है। इतने ही अंक Denmark के हैं। New Zealand के साथ उसकी भी पहली रैंकिंग है। CPI की रिपोर्ट में कहा गया है कि corruption पर कोरोना का भी असर पड़ा, क्योंकि Kovid सिर्फ एक हेल्थ और इकोनॉमिक इश्यू नहीं रहा। CPI ने तेरह एक्सपर्ट्स और कारोबार से जुड़े लोगों के सर्वे के आधार पर ये लिस्ट जारी की है। जिन देशों को 100 में से सबसे ज्यादा अंक मिलते हैं, वे सबसे कम भ्रष्ट देश कहलाते हैं। जिन देशों को कम अंक मिलते हैं, वहां corruption ज्यादा माना जाता है। CPI के मुताबिक कुल 26 देशों की रैंकिंग पिछले साल 2019 की तुलना में बेहतर हुई है। उनमें भारत का पड़ोसी देश Myanmar भी शामिल है। वो अब 28 अंक के साथ एक सौ सैंतीसवें स्थान पर पहुंच गया है। उसके अलावा जिन देशों ने corruption के मामले में सुधार किया है, उनमें इक्वेडोर उनतालीस, ग्रीस 50, गुयाना इकतालीस और साउथ कोरिया इकसठ शामिल हैं।